आप सभी लोगों को पता चल चुका होगा भाई कि यूजीसी का जो एग्ज़ाम डेट है Social Work का, वो डिसाइड हो चुका है। अब आप सभी का जो यूजीसी का एग्ज़ाम होने वाला है फिफ्थ दिसंबर 2021 को होगा, है ना। ये समाज कार्य का प्रश्न होगा और ये सेकंड शिफ्ट में होगा, आप सबको पता भी होगा, है ना। सेकंड शिफ्ट में ये पेपर होगा समाज कार्य का। और जो 2020 में हुआ था वो 5 नवंबर का था, है ना, 5 नवंबर 2020 का था। तो यानी एक महीने का अगर यहाँ पे देखिए भी गैप हुआ है, यानी बढ़ा है, तो नंबर में भी आप लोग थोड़ा सा गेन करिएगा, ठीक है। यानी आप समझ लीजिए कि अब आपसे आज से आप लोगों का 22 यानी 22 दिन और रह गए हैं, यानी 22 दिन और हैं एग्ज़ाम के। तो इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करिएगा समाज कार्य के, ताकि आप लोग समझें और जो प्रश्न आ रहे हैं उसके बारे में भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करें, ठीक है। प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा यूजीसी में अगर समाज कार्य की मैं बात करूँ, लास्ट ईयर आपने प्रश्न देखा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन थे, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन थे और फिर अगेन रिपीटेड क्वेश्चन मिलेंगे। और मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मिलेंगे भी तो उसके संबंध में जो फैक्ट मिलने वाले हैं वो मैं आपको बताता हूँ इन प्रश्नों के बारे माध्यम से, ठीक है। तो इसलिए 5 दिसंबर का आप सबका एग्ज़ाम है, तो अच्छे से तैयारी करके जाइए, है ना, तैयारी। तो मैं शुरुआत करता हूँ। ये आज का पहला प्रश्न है आपके सामने और आप लोग मुझे बताइए ज़रा कि सूची वन और सूची टू से आपको सम्मिलित करना है। कमेंट करिएगा, मैं आप सबके कमेंट को सीन कर रहा हूँ। एक तरफ कह रहा है कि मौखिक इतिहास, दूसरे यहाँ पर दिया हुआ है, फिर बी में सर्वेक्षण, तीसरे में प्रतिचयन, चौथे में व्यक्तिगत अध्ययन। अब आप इसको सही तरीके से मैच करने की कोशिश करिएगा। अच्छा, और इसको कॉपी वगैरह नहीं करेंगे आप सभी लोग, ठीक है भाई, अपने मन से दीजिएगा। प्रियंका गौतम का जवाब आया है, गरिमा का आया है, पवन जी का आया है, संगीता का आया है, गणेश जी का आया है, ऑप्शन नंबर बी आया है सभी के सभी। हाँ भाई, यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी के शक्ति जी, तो बी ही करेक्ट जवाब होगा कि मौखिक इतिहास जो होता है वो लोगों का ज्ञान कहलाता है। सर्वेक्षण आपका क्या कहलाता है, मात्रात्मक आंकड़े कहलाते हैं। प्रतिचयन क्या होता है, प्रतिचयन सैंपलिंग, यानी आप हम क्या करते हैं भाई, इकाइयों का तो करते हैं। तो ऐसे इस प्रश्न का तो अगर आप कहिए तो ये सी वाले से ही मैच कर सकते थे, है ना, सी वाले से, सॉरी प्रतिचयन नहीं होगा यार, यहाँ पे गलत हो गया, प्रतिचयन नहीं होगा आपका, आपका होगा यहाँ पे समग्र के, समग्र के प्रतिनिधित्व के रूप में। देखो जहाँ पर सभी को चुने जाने की संभावना बराबर बराबर होती है वो प्रोबेबिलिटी होता है, और जहाँ पर सभी को चुने जाने की संभावना बराबर बराबर ना हो, वह अपनी मनमर्जी से कर रहा हो, पक्षपात होने की संभावना बन रही है, तो वो आपका होता है नॉन प्रोबेबिलिटी होता है। और ऐसे में ये जो प्रतिक्रिया होती है समग्र प्रति, प्रतिनिधि पर होता है, प्रतिचयन जो होता है समग्र पर होता है, है ना, आप समग्र पर निकालते हैं। जैसे मैंने कहा कि भाई मान लीजिए वन थाउजेंड या मतलब स्टूडेंट हैं और इस पे आप लोग कर रहे हैं, तो अब आप करेंगे तो समग्र पर करते हैं, ठीक है। तो इस पे आपने हंड्रेड निकाला तो ये बेस्ट ही होता है आपका, है ना, आप प्रतिचयन होता है आपका ये, और यही प्रतिक्रिया आपको बता रहा है यहाँ पे फोर बल। तो ऐसे में ये आपका ऑप्शन नंबर बी। और वैयक्तिक अध्ययन जो था इकाई, तो नाम से ही पता चल रहा था वैयक्तिक अध्ययन मतलब क्या था, केवल एक चीज़ पर ही, इकाई पर ही अध्ययन करने की बात कर रहा था, इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पर ये हो जाएगा। तो बी फॉर बॉम्बे वाले बच्चे जितने दे रहे थे, शक्ति जी, गणेश जी, सभी का यहाँ पे करेक्ट जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बात करते हैं और क्वेश्चन नंबर अगर हम लेते हैं नेक्स्ट पर, ये प्रश्न अच्छा है, ये 2020 में भी पूछा गया था, 2018 में भी प्रश्न पूछा गया है, दो बार प्रश्न आया था, तो हो सकता है तीसरी बार आ जाए आप लोगों के लिए, तो इसका आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ अगर मैं बात कर रहा हूँ लीडिया रिपोर्टर के बारे में, तो जो लीडिया रिपोर्टर है ये संकट हस्तक्षेप अध्यक्ष सॉरी अभ्यास के अंतर्गत आती हैं। किसमें आती हैं ये? संकट हस्तक्षेप का मतलब होता है एक प्रकार से इन्होंने क्राइसिस इंटरवेंशन के जो प्रैक्टिस था उस पर इनकी एक अहम भूमिका थी, इसलिए आपका इनका इनसे मैच करेगा। नील अगर हम बात कर रहे हैं बैटमैन का, तो ये कल्याण अधिकारी अभ्यास के अंतर्गत आते हैं और कल्याण अधिकार अभ्यास जो आता है ये आपका फोर में आ रहा है। पीटर मार्स के बारे में अगर हम बात करते हैं तो पीटर मार्स जो होते हैं ये कार्यमुखी समाज कार्य अभ्यास के अंतर्गत आते हैं, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, इनका इनसे मैच कर जाएगा, थर्ड से थर्ड से मैच कर जाएगा। लीना डेन्नी नल्ली का नाम जो है आप सभी लोगों को ध्यान रखना होगा, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आपका नारीवादी समाज कार्य अभ्यास में, तो इस पॉइंट को तो ध्यान रखिएगा, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आपने मैच कर लिया तो बाय द वे और भी ऑप्शन को भी आसानी से आप मैच कर सकते हैं। नील बैटमैन समाज कल्याण में आएंगे, पीटर मार्स जो है कार्योमुखी में आएंगे, और लीना का जो नाम आएगा वो नारीवादी में आएगा। लीडिया रिपोर्टर के बारे में अगर हम बात करें तो संकट हस्तक्षेप के अंतर्गत आएंगे। तो ऑप्शन नंबर अगर आप लोगों ने ए को चूज किया है तो फिर सही जवाब दे रहे हैं आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे करेक्ट जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। समाज कार्य अभ्यास के रूप में चिंतक के बारे में पूछा गया, किसने किसने क्या क्या विचार किया है, ठीक है, चिंतक के बारे में पूछा गया है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आगे अगर हम बात करते हैं और एक और प्रश्न आ रहा है आपके सामने, एक तरफ दिया है प्रतिपादन, दूसरे तरफ दिया है परिवर्तन परिप्रेक्ष्य, मतलब दृष्टिकोण दिया हुआ है प्रश्न का, ठीक है, तो आपको बताना है। देखो यहाँ अगर मैं सेरोकिन के बारे में बात करूँ तो आप भलीभांति तरीके से जानते हैं अच्छे तरीके से कि सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत इसी के द्वारा दिया गया है। मानव समाज में होने वाली किसी भी प्रकार का परिवर्तन जो होता है वो सांस्कृतिक गतिशीलता पर आधारित होता है, है ना। और इसकी पुस्तक थी, जानते हैं किताब का नाम, देखो मैं इतनी सारी चीज़ें बताता हूँ और एक ही बार नहीं कई बार बताता हूँ आप लोगों से। सोशल एंड कल्चर, आप लोग इसे नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। सोशल एंड कल्चर डायनेमिक्स की एक किताब थी, ये सोरोकिन की किताब का नाम था, और इसने कहा था संस्कृति की तीन अवस्था के बारे में, उस किताब में तीन अवस्था के बारे में बात किया। और उसने कहा कि जो भावनात्मक, चेता, चेतनात्मक और आदर्श, ये तीन बातें थी। एक का नाम नोट कर लीजिए, भावनात्मक था, दूसरे का जो नाम था वो चेतनात्मक था, तीसरे का जो नाम था वो आदर्शात्मक था। ये तीन चीज़ें थी। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि जब परिवर्तन के चक्र के बारे में बात कर रहा था, सामाजिक परिवर्तन के चक्र के बारे में सेरोकिन ने, तो उसमें भावनात्मक और चेतनात्मक इन दोनों को जोड़ दिया था। तो भावनात्मक और चेतनात्मक दोनों संस्कृतियों का मिश्रण कर दिया था इसने। तो जब ये मिश्रण कर देगा तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा चक्र के रूप में डेवलप होना। तो ये आपका चक्रीय के रूप में आता है, चक्रीय का सिद्धांत उसे बोला गया, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर, पहले का दूसरे वाला। आपने नाम सुना होगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ राउल्फ, राउल्फ गुस्तान डारेनडॉर्फ के बारे में, ठीक है, तो ये इन्हीं का नाम है। इन्होंने बेसिकली बोला था द्वंद्व का सिद्धांत। तो अगर आपसे पूछता है कभी कि भाई द्वंद्व का सिद्धांत तो काल, कार्ल मार्क्स का है, बात ठीक है, याद रखिएगा कार्ल मार्क्स ने, कार्ल मार्क्स ने बोला था कि जो पुराने समाज के अंतः और नए समाज के जन्म के लिए जो संघर्ष होता है उसको बोलते हैं द्वंद्वात्मक, ठीक है, ये बात सही है, कार्ल मार्क्स ने बोला था ये बात। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं तो जो डेरेनडॉर्फ हैं, इन्होंने कहा था कि वर्ग संघर्ष के सिद्धांतकार के साथ साथ इन्होंने कहा कि जो संघर्ष होता है वो सत्ता के संबंधों पर आधारित होता है। किस पे होता है? सत्ता के संबंधों पर आधारित होता है। तो समाज में सत्ता का बंटवारा सम, समान नहीं होता है, इसलिए संघर्ष होता है, इसलिए हम इसे कहेंगे द्वंद्व का सिद्धांत बोलेंगे। तो ये एक वर्ग द्वंद्व का सिद्धांतकारी है ये डॉरेन, अगर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, डॉरेनडार्फ के बारे में, ठीक है, याद रखिएगा ये संघर्ष का सिद्धांत जो दिया है सत्ता के संबंधों पर आधारित दिया था इसने। और संघर्ष के सिद्धांत में कार्ल मार्क्स का जो नाम आता है वो बेसिकली अंतः समाज के पुराने समाज के अंतः और नए समाज के जन्म जब होता है तब संघर्ष होता है, तब बताया था। इन्होंने कहा था कि हमेशा सर्वा सर्वहारा वर्ग के अधिनायकत्व के रूप में स्थापना करने की बात किया था कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। तो आप इसे ध्यान रखिएगा, कार्ल मार्क्स का भी नाम यहाँ पे क्लियर हो गया होगा आप लोगों का, और डारेनडार्फ का भी नाम क्लियर हो गया। ये सत्ता पे था, वो समाज को लेकर था। आगे अगर हम बात करते हैं, ये स्पेंसर वो हैं जिनका नाम आप लोगों ने सुना होगा, वैशाली मैडम, हर्बर्ट बिस्नो का, सॉरी हर्बर्ट स्पेंसर का नाम सुना होगा। हर्बर्ट स्पेंसर, हर्बर्ट बिस्नो नहीं, हर्बर्ट बिस्नो समाज कार्य के दर्शन है, ठीक है, मैंने ऐसे ही बोल दिया। इसका जो नाम है हर्बर्ट स्पेंसर नाम है। हर्बर्ट स्पेंसर का नाम बेसिकली पंचपदी सिद्धांत में बहुत फेमस है ये। और वही पंचपदी जब सिद्धांत दे रहा था उस समय पाठ्य योजना का निर्माण कर रहा था, पाठ्य योजना का विस्तार कर रहा था। जब विस्तार कर रहा था तो उस समय इसका नाम रखा था विकासात्मक क्रियाविधि। क्या नाम रखा था? विकासात्मक क्रियाविधि। जैसे अगर मैं बात करूं इसके पंचपदी के रूप में प्रश्न बनता है, कभी-कभी जो है सीक्वेंस पूछ लेता है तो पहला सीक्वेंस था इसका प्रस्तावना, ध्यान रखिए। दूसरा जो था उसका विषय स्थापन, तीसरा जो इसका था क्रम बता रहा हूँ आपको, तुलना, और चौथा जो था उसका सामान्यीकरण, पांचवा जो था प्रयोग। ये पंचपदी विधि थी, ठीक है, ये पंचपदी क्या थी, विधि थी पंचपदी। और ये था हर्बर्ट विष्णु का। ये विकासात्मक पर बात करते हैं, ये मनोवैज्ञानिक विचार पर आधारित था, और ये शिक्षण जो क्रियाविधि होती है वो क्रमबद्ध तरीके से होना चाहिए, समझ पर बल देना चाहिए, और ज्ञान जो होता है, ज्ञान, ज्ञान को जो है विकास करना चाहिए, वृद्धि करना चाहिए। समाज जो है इसमें अस्थाई के रूप में संघर्ष को एक आवश्यक बना दिया था। तो इसका एक कोटेशन था पंच हर्बर्ट पंचपदिका में कि कह रहा था कि समाज जिसने अस्तित्व के लिए संघर्ष को आवश्यक बना देता है, ये स्टेटमेंट हर्बर्ट विष्णु का था। नोट करिएगा कि समाज जिसमें अस्तित्व के लिए संघर्ष के लिए आवश्यक बनाता है, ये पंचपदी में हर्बर्ट विष्णु जो है हर्बर्ट स्पेंसर का नाम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका मैच कर जाएगा। इस्माइल दुर्खिम के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ तो आपके सामने बचता है यहाँ पर संरचनात्मक प्रकार्यवाद। देखो हर्बर्ट बिश्नो के बारे में अगर हम सॉरी अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इस्माइल दुर्खिम के बारे में, तो इन्होंने आत्महत्या के सिद्धांत दिया था अठारह सौ सत्तानवे में। एक चीज़ ये ध्यान रखना, सोसाइटी में जो श्रम विभाजन की बात होती है तो भी इस्माइल दुर्खिम का नाम याद रखना अठारह सौ तिरानवे में। अगर धार्मिक जीवन के प्राथमिकता का स्वरूप बताया जाए तो भी आप इस्माइल दुर्खिम का नाम याद रखना। इस्माइल दुर्खिम ने प्रकारवाद को सामाजिक सांस्कृतिक तथ्यों का अध्ययन संपूर्ण समाज और संस्कृति के संदर्भ में किया था, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से किया था, इसलिए इस्माइल दुर्खिम को कहा जाता है संरचनात्मक प्रकारवाद, ठीक है। हालांकि इसमें मेलिनोवस्की का भी अलग स्टेटमेंट आता है, क्योंकि उसने संस्कृति का साधन माना, तो उस समय मेलिनोवस्की ने कहा था कि जो समाज में संरचनात्मक प्रकारवाद होगा वो सात आवश्यकताओं पर आधारित होगा। तो सात आवश्यकताएं किसकी थी? ये थी मेलिनोवस्की की। अगर आपसे पूछेगा आवश्यकता का पदानुक्रम का सिद्धांत तो अब्राहम मैस्लो का होगा, इसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इस्माइल दुर्खिम के बारे में एक और बात ध्यान रखिएगा, इसने जब विश्लेषण करने की बात कर रहा था प्रकारवाद के बारे में, तो उस दौरान ठीक उसी प्रकार से टॉलकाट पार्सन ने भी इसकी आ, क्या कर दिया, संरचनात्मक प्रकारवाद का विश्लेषण कर दिया था। तो इस्माइल जो टालकाट पार्सन था, जब इसने विश्लेषण किया तो तीन बातों पर इसने जिक्र किया। एक का नाम रखा था व्यापारिक सौदे, और दूसरे का नाम रखा था मूल्य मैतक, तीसरे का नाम रखा था समाज का एक व्यवस्था। तो ये तीन चीज़ों के बारे में भी टालकाट पार्सन बात करता है, लेकिन ये संरचनात्मक प्रकारवाद का विश्लेषण में बात करता है। टालकाट पार्सन्स विश्लेषण तो दिया नहीं है, तो संरचनात्मक प्रकारवाद दिया है, नाम भी टालकाट पार्सन्स नहीं दिया है, तो इसलिए दुर्खिम का नाम आएगा।
सर
क्या हुआ?
सर एक बार रिपीट कर दीजिए व्यापारिक सौदे
हाँ, मूल्य मैतक, मूल्य मैतक समाज का एक, समाज का एक व्यवस्था, ठीक है।
जी सर।
तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है।
ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इस प्रश्न का जवाब आप लोगों का लगभग वैशाली, हनी जी, पवन जी, गरिमा का जवाब ए आया है भाई, सभी के सभी बच्चों का। ए फॉर अमेरिका आपका यहाँ पे करेक्ट जवाब हो जाएगा। वेरी गुड। प्रश्न को पढ़िए, यही समय है, इसके बाद आपको टाइम नहीं मिलेगा प्रश्न पढ़ने का, है ना। तो जो आज पढ़ रहे हैं उसके बाद समझिए कि आप दोबारा इस प्रश्न को सिर्फ एग्जाम में देखेंगे, है ना। आगे अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपके सामने 137 नंबर का आ गया है और ये समाज कार्य दिसंबर 2018 का प्रश्न है, है ना। अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर देखिए समावेशी की बात कर रहा है। समावेशी आप अच्छे तरीके से प-, आप सबको पता होगा, इसी को हम लोग बोलते हैं, अ, अनुसंधान मूलक, या हम इसे समावेशी कहते हैं, अनुसंधान। अब ये जानते हैं, ये बेसिकली आमतौर पर एक ऐसा शोध है जो लघु रूप में होता है, छोटे रूप में होता है, छोटे पैमाने का अध्ययन करता है, ये छोटे पैमाने का अध्ययन करता है। यह एक ऐसी स्थिति या घटना जो दो या, अ, अधिक पहलुओं के बीच में जब संबंध स्पष्ट करने का प्रयास करता है उसे ही हम बोलते हैं समावेशी। अब समावेशी में आता क्या चीज़ें हैं, तो समावेशी में बेसिकली ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है, ये आपका सही जवाब होता है। समावेशी यही चीज़ें ढूंढता है, मतलब जो छोटा पैमाने का अध्ययन जब करता है तो उसका पता लगाता है, व्यवहारता उसका पता जब लगाने की कोशिश करता है तो ये ऐसा क्यों है इसके बारे में क्वेश्चन करता है ये। और अगर हम बात करें एक्सपेरिमेंटल के बारे में, प्रयोगात्मक के बारे में, तो प्रयोगात्मक जो यूज़ करता है, एक मिनट ये प्रश्न गलत तो जा रहा है मेरे आई, आई थिंक, समावेशी किससे मैच करेगा, समावेशी किससे मैच करेगा, समावेशी ऐसा क्यों है नहीं, हाँ समावेशी आपको ऐसे मैच नहीं करेगा।
Okay sir.
समावेशी जो मैच करता है वो ऐसा क्या, मतलब यह क्या है, मतलब छोटे पैमाने पर अध्ययन करना बेसिकली क्या होता है कि ये क्या है, मतलब छोटे पैमाने का अध्ययन लघु रूप में हो रहा है, तो क्या शब्द का जो प्रयोग होता है वो समावेशी में होता है। आपका ये, ये वाला सही होगा, या क्या है, क्यों अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो क्यों जो होता है ये प्रयोग में आता है, ये एक्सपेरिमेंटल में आता है, मैंने यहीं से पकड़ लिया था कि ये क्यों का होता है, ये आपका सही जवाब होगा यहाँ पर, ठीक है। क्यों का प्रयोग जो होता है वो प्रयोगात्मक में होता है। अगर मैं बात करूँ वर्णनात्मक, वर्णनात्मक का मतलब होता है क्या भाई, वर्णन करना, किसी स्थिति का वर्णन करना, तो यह क्या है, क्या था, जैसे प्रश्नों पर उत्तर देने का प्रयास करता है या रिपोर्ट देने जैसा, अ, क्रियाविधि करता है, तो इसलिए ये आपका बन जाएगा क्या, क्या से। तो क्या यहाँ पर कहीं दिया हुआ है वर्णनात्मक में क्या शब्द इन्वॉल्व किया हुआ, बच्चे तो यहाँ पे जाहिर से बात है कि बच्चे क्या को यूज़ करेंगे, परंतु क्या जो है समावेशी का है, लेकिन जब क्या की बात हो रही तो यहाँ पर इसमें बात कर रहा है कि प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास रिपोर्टिंग करने जैसा होता है, ठीक है।
और उसको बेसिकली क्या करता है, सर्वेक्षण पद्धति में जब उपयोग किया जाता है तो हम उसको क्या के साथ साथ कैसे भी शब्द का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा वर्णनात्मक में अगर समावेशी में क्या है तो वर्णनात्मक में कैसे शब्द यूज़ होगा, ठीक है। तो कैसे और क्या शब्द दोनों यूज़ होते हैं, ठीक है। जब क्या समावेशी का रिप्रेजेंट करेगा तो इसलिए वर्णनात्मक आपका कैसे वाला शब्द को रिप्रेजेंट करेगा, इसलिए आप इसे ध्यान रखेंगे। आगे अगर हम बात करते हैं तो नैदानिक, निदान जो होता है बच्चा आपके पास कैसे निदान करे, ये चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हो जाती है। तो ऐसे भी अगर आप डी का थर्ड लगाते तो भी आपका सही हो जाता यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, तब भी आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता। तो पवन जी, यहाँ पे हनी जी का सी आया, टीना का सी आया है, लगभग लगभग यहाँ पे श्वेता का गलत आ गया है, ठीक है भाई। तो ये सही जवाब इसका जो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा करेक्ट जवाब यहाँ पर, है ना। इसको आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, प्रश्न अच्छा था ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, पार्ट ए पार्ट बी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ठीक है, दोनों के लिए। आगे हम बात करते हैं,
सर इसमें तो वैसे भी नैदानिक से निदान का भी मिलाते तब भी हो जाता।
हाँ वही मैं आपको भी बताया ना, वही चीज़ को, उसी को अगर आप उससे भी रिलेट करते तो भी आपका उससे भी हो जाता है ना। तो इन चीज़ का थोड़ा सा फोकस करिएगा, ध्यान दीजिएगा, है ना। आगे अगर हम बात करते हैं, एक प्रश्न और आपके सामने आता है, यहाँ पर आपसे सूची वन और सूची टू से मैच करना है। ये प्रश्न हर बार पूछा जाता है एग्जाम में। जैसे मोनो, अगर हम बात करें मोनोगेमी के बारे में, तो यह एक समय में केवल एक ही व्यक्ति से विवाह करना या उसकी एक प्रथा है या एक विवाही प्रथा आप बोल सकते हैं। तो आप ये भी कह सकते हैं कि सर यहाँ पर एक पत्नी और एक, एक पति और एक पत्नी वाला सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर, है ना, कि भाई इसका सही माना जाएगा। अगर हम बात करते हैं पॉलीएंड्री में, तो पॉलीएंड्री एक ही समय में एक से अधिक पुरुषों से विवाह की प्रथा, बहुपति विवाह कहलाता है पॉलीएंड्री। तो अब आप इसको अगर आप देखें तो यहाँ पे करेक्ट जवाब होना चाहिए ए पॉलीएंड्री, पॉली पॉलीएंड्री। तो आप इसको कह सकते हैं एक पत्नी जो है एक से अधिक पति, पॉली पॉलीएंड्री। तो आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, पॉलीएंड्री से। तो ये आपका बन जाएगा एक ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो बी का हो जाएगा, ये या फोर से मैच करेगा। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर फ्रेट, फ्रेटनल जो है पॉलीएंड्री के बारे में, तो ये एक प्रकार का अगर हम बात करें तो बी अगर जो है जिसमें यहाँ पर अगर हम कहूँ तो बिहुरूपी, मतलब एक प्रकार से ये अगर है ना तो बहुरूपिया टाइप का आपने विवाह है, ये उस टाइप का है जिसमें कई भाई एक पत्नी का साझा करना, ऐसे भी आप इसको बोल सकते हैं। तो ये बेसिकली जो सोरल पॉलीगेमी है उसका विपरीत है, ये उसका विपरीत है सोरल पॉलीगेमी का। तो ऐसी कंडीशन पर अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसमें पत्नी के द्वारा पति के भाई के साथ विवाह करना होता है, ठीक है, ये भी हो सकता है। और एक से अधिक पुरुषों के विवाह का प्रथा में अगर हम बात कर रहे हैं जहाँ पर जिसमें कई भाई एक पत्नी का साझा करते हैं, वो भी इसी का पार्ट बनता है, ठीक है। तो दोनों टाइप के प्रश्न बनते हैं, तो भी आपका यही नाम लगाना सभी लोग, ठीक है, फ्रेटर्नल जो है पॉलीएंड्री।
अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सोररल पॉलीगेमी के बारे में तो वही है, ठीक, उसका विपरीत होता है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा ये आपका ये पति के द्वारा पत्नी की बहन के साथ शादी करना, ठीक है, या विवाह करना, ये हो जाएगा आपका करेक्ट जवाब, ठीक है। और एक और भी प्रश्न पूछा जाता है पैट्री लोकल के बारे में, जरा मुझे बताएगा कोई? पैट्री लोकल क्या होता है? पैट्री लोकल कोई बताना चाहेगा? पैट्री लोकल, कंचन बताइए। पैट्री लोकल, वर के घर रहना, वर के घर रहना, पैट्री लोकल। पैट हाँ, तो पैट्री में आप हमेशा प्राथमिकता देंगे पति को, हमेशा पैट्री पी में जहाँ पे नाम आएगा हमेशा प्राथमिकता किसको देंगे?
रहना यस सर।
पति को। जैसे यहाँ पे देखो पॉलीएंड्री आया तो प आ रहा था, फिर प्राथमिकता आप किसको दे रहे थे कि भाई एक पति, पॉलीएंड्री की बात कर रहा था मैं, पॉलीएंड्री किससे मैच कर रहा था? ये एक पत्नी और ए, एक से अधिक पति को, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपने देखा पति एक से अधिक था। और अगर यहाँ पे पो, पो, अगर मैं पैट्री जो पोट्री लोकल की बात कर रहा हूँ तो वर के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे एक ट्रिक बना लीजिए समझने के लिए। और एक होता है आपका मैट्री लोकल, मैं म्यूट हो जाइए, म्यूट हो जाइए एक बार। मैट्री लोकल के बारे में मैं बात कर रहा था। मैट्री लोकल क्या होता है? मैट्री लोकल,
सर पत्नी के घर के निवासी।
हाँ, वधू के घर पे निवास। और एवेंचुअल लोकल किसको बोलते हैं? एवेंचुअल लोकल, एवेंचुअल, हाँ।
मामा मामा के घर के।
और नियो लोकल, नियो लोकल, हाँ, अपने आवाज का खुद का घर।
और खुद का खुद का खुद का सेटअप अप खुद का सेटअप अप।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा option number C for Chennai correct जवाब। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसे भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। म्यूट हो जाइए अब आप। आगे हम बात करते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न आपके सामने ये है कि एक तरफ जीवन के चरण दिया गया है, दूसरे तरफ विशेषताएं दी गई हैं। आप लोगों को पता होगा एरिक एरिक्सन ने अपनी जब चाइल्डहुड एंड सोसाइटी एक किताब लिखी थी तो उस किताब में एरिक एरिक्सन ने कुल टोटल मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत को आठ अवस्थाओं में बांटा था। कितनी अवस्था में? आठ अवस्था में बांटा था। और पहली अवस्था जो थी शैशवावस्था थी, जिसमें विश्वास बनाम अविश्वास था, यहाँ पर कहीं पर मैच नहीं हो रहा है। दूसरी अवस्था जो बात किया था उसने, उसने शैशवावस्था बोला था, जिसको शैशवावस्था बोला था पहली अवस्था को, जो विश्वास बनाम अविश्वास था। जो दूसरा था प्रारंभिक बाल्यावस्था था, जिसमें बोला गया था स्वायत्तता बनाम लज्जाशीलता, तो यह आपका दूसरा अवस्था थी। तीसरी अवस्था के बारे में अगर मैं बात करूं तो खेल अवस्था थी, जिसमें पहल शक्ति बनाम दोषिता बोली गई थी, और ये इसकी जो आयु थे वो थी चार से छः वर्ष लगी गई थी। और चौथी अवस्था के बारे में बात करूं अगर मैं, तो ये आपका था यौनावस्था, जिसको हम स्कूलावस्था भी बोलते हैं, परिश्रम बनाम हीनता बोला जाता है, ठीक है, तो परिश्रम बनाम हीनता भी बोला जाता है, ये आपकी चौथा अवस्था थी। पांचवी अवस्था के बारे में अगर मैं बात करूं आप लोगों से, तो ये किशोरावस्था थी। किशोरावस्था को बेसिकली तदात्मय भी बोला जाता है, या उसी को बोला जाता है अहम पहचान वर्सेस पहचान भ्रांति भी, बारह से लेकर उन्नीस वर्ष, तो ये आपका मैच कर गया पहला वाला, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर छठे नंबर पर, तो छठा नंबर जो था वो बेसिकली प्रारंभिक प्रौढ़ावस्था था। प्रारंभिक प्रौढ़ावस्था को बोला जाता था युवा अवस्था भी, ठीक है। और इसमें था घनिष्ठता बनाम विलगन, अलगाव, जिसको हम कहते हैं एकीकपन कहते हैं। तो ऑप्शन आपका ये भी इसी से मैच कर गया है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ ऑप्शन यहाँ पे सातवें पर, तो सातवां एक था उसका मध्य प्रौढ़ावस्था, इसको बोला गया था मध्य प्रौढ़ावस्था को अधेड़ अवस्था भी। और ये बेसिकली जो था ये अवस्था उत्पादकता बनाम जननता, ठीक है, वर्सेज स्थिरता या मंदता कह सकते हो या गतिहीनता बोल सकते हो, ठीक है। तो ये बेसिकली प्रजनन जो यहाँ पे देख रहे हैं आप, प्रजननता बनाम गतिहीनता, ये आपका इससे मैच कर जाएगा। इसकी जो आयु रखी गई थी वो रखी गई थी तीस से पैंसठ वर्ष, तीस से पैंसठ वर्ष। उसके बाद पश्चवर्ती जीवन के बारे में बात हुआ था, जिसको हम बोलते हैं उत्तर प्रौढ़ावस्था, जिसमें अहम संपूर्णता, जिसको आप कहते हैं एक प्रकार से अविकलता वर्सेस भगनासा, या आप कह सकते हैं डिसपेयर, जिसको आप कहते हैं निराशा, ये था 65 प्लस था, तो आपका इससे इससे मैच कर जाएगा। अब तो मैंने आठों अवस्थाओं के बारे में बात कर दिया हूँ, शायद आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए आप लोग ज़रा मुझे बताएँ। इसका सही जवाब क्या यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार सब एक साथ, यहाँ पर सी वाला देखिए थर्ड वन, हाँ चेन्नई सही हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है।
चेन्नई सी।
तो ये बहुत सरल प्रश्न था, मैंने आपको समझा दिया है अच्छे से, बाकी आप लोग इसको ध्यान से समझिएगा। ये भी प्रश्न अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, समझिए कि 2021 में ये आने वाला है 5 दिसंबर को। अगर मैं आपसे बात करूँ यहाँ पर कि ये प्रश्न के बारे में, तो ये प्रश्न क्या बोलता है, ये आपसे कहता है दो कारक सिद्धांत। देखो दो कारक एक बुद्धि का सिद्धांत है, वो इस, आपका अलग है, ठीक है, वहाँ पर वो चीज़ें अलग आती हैं, ठीक है, स्पीयरमैन का नाम आता है, ठीक है। और अगर मैं आपसे यहाँ पर बात कर रहा हूँ दो कारक के सिद्धांत के बारे में, जहाँ पे कार्यस्थल में कुछ कारक होते हैं जो नौकरी की संतुष्टि के कारण बनते हैं, जबकि कारकों का एक ऐसा अलग सेट भी होता है जो असंतोष का कारण बनता है। तो जिसमें से सभी एक दूसरे से अगर स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं तो वो कहलाता है दो कारक सिद्धांत। और यही दो कारक सिद्धांत फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग के द्वारा विकसित किया गया था। क्या नाम था उसका?
सर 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 हम लोगों को स्क्रीन नहीं दिख रहा है सर।
फ्रेडरिक, फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग। क्या क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा? एक मिनट, कोई शेयर कर दिया क्या स्क्रीन को?
जी सर। सर आप ही का।
एक मिनट। तो यहाँ समझ में आ गया होगा फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग का नाम, समझ में आ गया होगा आपको कि हर्ज़बर्ग ने कैसे विकसित किया था। एक जब उसने दो कारकों के बारे में बात की, एक तरफ संतुष्टि था, एक तरफ असंतुष्टि था, ठीक है, ये हर्ज़बर्ग का हो जाएगा। प्रत्याशा का सिद्धांत के बारे में बात करें तो देखो, एक प्रत्याशा तो वो है जहाँ पे अनुमान लगाने का प्रयास किया जाता है कि दीर्घकालिक ब्याज दरों के आधार पे भविष्य के में अल्पकालिक ब्याज दर क्या रही है, एक तो ये होता है। लेकिन यहाँ से वो प्रश्न नहीं था, ये प्रत्याशा सिद्धांत वो है जो व्यवहार प्रत्याशित परिणामों से प्रेरित होता है। तो ये विक्टर ब्रूम का नाम सुना होगा, विक्टर ब्रूम, विक्टर ब्रूम ने इसको दिया था, जहां पर व्यवहार प्रत्याशित परिणाम या परिणामों से प्रेरित होता है, परिणाम से, ठीक है। तो ये आपका नाम आ जाएगा विक्टर ब्रूम का नाम। एक आता है सहभागिता सिद्धांत यक्स थ्योरी और एक आता है वाई थ्योरी। आपने नाम सुना होगा थ्योरी एक्स और थ्योरी वाई की। पहली बार मैक ग्रेगर ने अपनी पुस्तक में द ह्यूमन साइड ऑफ जो है एंटरप्राइज, ठीक है, एंटरप्राइज में समझाया था। किताब का नाम था, नोट करना है तो नोट कर लीजिए, इसकी किताब का, मैक ग्रेगर का किताब का नाम इंपॉर्टेंट है ये, the human side of enterprise, the human side of enterprise इसकी किताब थी। और इस किताब में इसने समझाया है दो शैली के बारे में। एक का नाम रखा था यक्स थ्योरी, और यक्स थ्योरी को बोलता है ये सत्तावादी। क्या बोलता है? सत्तावादी। और एक था वाई थ्योरी, और इस वाई थ्योरी को बोलता था सहभागी। तो ये दो थ्योरी के नाम रखे गए थे, ठीक है, नाम दिए गए थे यक्स थ्योरी और वाई थ्योरी। दोनों को एक साथ बोला जाता है सहभागिता सिद्धांत। तो सहभागिता का सिद्धांत किसका नाम आता है, तो नोट कर लीजिएगा आप सभी लोग, मैक ग्रेगर का नाम आता है, ठीक है। आगे अगर हम बात करते हैं जड़ सिद्धांत के बारे में, तो जड़ सिद्धांत बेसिकली मानव संसाधन प्रबंधन के लिए है। ये संगठनात्मक व्यवहार और संचार और उसके विकास के बारे में बात करता है ये। तो एक किताब आई थी, उस किताब का नाम था the element of business administrations. किताब का क्या नाम था? The element of business administration किताब का नाम था। और यही किताब जो लाई गई थी उसका नाम था लिंडन उर्विक। लिंडन उर्विक द्वारा ये किताब दी गई थी नाइनटीन 1953 में। और उसमें इसने बोला था कि प्रबंधन का दृष्टिकोण बताया था, मानव संसाधन प्रबंधन के बारे में बताया था, संगठनात्मक व्यवहार के बारे में बताया था, संचार के बारे में बताया था। तो अब आप लोग इसका मैच करिए, शायद सभी लोगों ने मैच भी कर लिया होगा कि एक दो तीन चार जहाँ पे मिल रहा होगा वही करेक्ट जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वाला मैच कर रहा है, है ना आकांक्षा? आकांक्षा, गरिमा, टीना, पंकज, सभी का बी आया है भाई, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी फॉर बॉम्बे सही हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, एक और प्रश्न लेते हैं यहाँ पर। और ये प्रश्न आपके सामने ये है कि एक तरफ आपका प्रबंधन तकनीकी दिया हुआ, एक तरफ प्रतिपादन दिया हुआ। क्या आप लोगों को स्क्रीन भी दिखाई दे रहा है और मेरी आवाज़ वगैरह क्लियर है ना? जरा एक बार कंफर्म कर दीजिए।
Yes sir.
जी सर, क्लियर है।
हाँ ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ यहाँ पर अब प्रबंधन तकनीकी के बारे में, तो इसके प्रतिपादन को लेकर बात करेंगे हम लोग अब। तो यहाँ पर आप देखिए जरा, प्रबंधकी नेतृत्व की पद्धति के रूप में एम बी ओ, एम, जो एम बी ओ है ना, इसका मतलब है मैनेजमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव। जो मैनेजमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव था, सॉरी ऑफ नहीं है, बाई है, ठीक है, एम बी ओ है, तो मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव होता है। इसका मतलब था रणनीति प्रबंधन था, ये रणनीति प्रबंधन था और ये प्रकार का संगठन के प्रदर्शन में सुधार करने की बात जो थी वो नाम आता था जॉर्ज ऑडियन करके नाम आता था, जॉर्ज ऑडियन। अब यहाँ पे जो जॉर्ज ऑडियन का नाम आएगा वो एमबीओ का नाम आएगा, ये ऑप्शन आपका थर्ड में मैच करेगा यहाँ पर, है ना। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि रणनीति नियोजन में टी, यहाँ पर देखिए टी डब्ल्यू टी ओ, नोट करिएगा टी ओ डब्ल्यू एस के बारे में, ये इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए। ये basically traits, opportunities, weakness, strengths, यही इसका पूरा नाम है। एक बार एग्जाम में पूछा गया था यूजीसी में, याद है आप लोगों को, एस डब्ल्यू ओ टी करके पूछा गया था प्रश्न, है ना, एग्जाम में आया हुआ था। तो याद रखना ये बेसिकली जो है क्लासिक व्यापार उपकरण है जिसमें विभाग एक टीम की रणनीति के बारे में सोचना होता है इसमें, ठीक है। तो ताकत, कमजोरी, अवसर, खतरों का विश्लेषण करना, ये जो नाम आता है वो हाइंज ब्रिज का नाम आता है, हाइंज ब्रिज का नाम आता है। और हाइंज ब्रिज जो आएंगे यहाँ पर इसमें मैच करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा और ये फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए एस डब्ल्यू ओ टी का नाम, ये एग्जाम में दोबारा भी पूछा जा सकता है आप सभी को, ठीक है।
एक बार रिपीट कर दीजिए सर।
यहाँ पर अगर हम बात करें तो पहले स्ट्रेंथ, फिर उसके बाद वीकनेस, ठीक है, ताकत, कमजोरी, और उसके बाद आएगा अपॉर्चुनिटीज, अवसर, फिर उसके बाद आएगा आपका ट्रेड्स। ट्रेड्स मतलब होता है क्या? ट्रेड्स मतलब क्या होता है? ट्रेड्स का मतलब होता है खतरों का विश्लेषण।
शक्ति जी म्यूट हो जाइए प्लीज।
हाँ हाँ, म्यूट हो जाइए।
आप म्यूट हो जाइए।
हाँ, ट्रेड्स होता है, ट्रेड्स का मत, हाँ, ट्रेड्स मतलब खतरों से विश्लेषण।
तो खतरा खतरा होता है मतलब।
तो ये होता है शॉर्ट, ये आप इसे ध्यान रखिएगा। ये हाइंस ब्रीच ने दिया है, इसके बारे में अगर पूछे किसने दिया ये, तो हाइंस ब्रीच ने दिया है। हालांकि फुल फॉर्म तक पूछा गया है और अगर पूछ लेता है तो आप बता देना उसका, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखना होगा, ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो थे इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। अच्छा, अभी और भी है डेल्फी प्रविधि के बारे में। डेल्फी प्रविधि के बारे में जानते होंगे आप, डेल्फी एक तकनीकी है जिसमें अगर मैं बात करूं संचरित संचार तकनीकी है, ये प्रविधि है संचरित वाला, कम्युनिकेशन वाला डेल्फी विधि। ये बेसिकली व्यवस्थित और सं, संवादात्मक या पूर्वानुमान के रूप में क्या करता है, चिन्हित करता है या उसकी व्याख्या करता है, ठीक है। तो ये अगर नाम आता है तो ये एक नाम है ओलाफ हेमलर का नाम, ओलाफ हेमलर का नाम आता है डेल्फी विधि को देने वाला। तो ये प्रतिपादक है उसका। और ये 1950 में रेड का नाम आता है। अगर कभी पूछा जाए तो 1950 की अगर प्रतिक्रिया देती है डेल्फी विधि में तो आप रेड का नाम लगाएंगे। और अगर आपसे पूछता है जब प्रौद्योगिकी के प्रभाव का अनुमान लगाया जाता है, जब प्रौद्योगिकी के प्रभाव का अनुमान लगाया जाता है तब रेड का नाम आता है। लेकिन जब संचार की तकनीकी के बारे में बात करें, यहाँ संचार का ही मतलब पूछा गया था, ठीक है, तो संचार के बारे में पूछ रहा था, तो यहाँ पर यही आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा, ओलाल्फ जो हेमलर का नाम आएगा। विचार मंथन, विचार मंथन को हम लोग बोलते हैं बुद्धिशीलता। ये इसको उत्पादन करने और उसकी किसी विशेष वाणिज्य और तकनीकी की समस्या को हल करने के लिए है ये, जहाँ पे ज्ञान का साझा किया जाता है, ठीक है। तो ज्ञान का साझा करना, वाणिज्य की तकनीकी की समस्या को हल करना, तो ये आपका आता है एलिक्स ओसबर्न का नाम। एलिक्स ओसबर्न आपका आएगा कहाँ पे, यहाँ पर देखिए ऑप्शन में ये दिया हुआ है ओसबर्न। ये उन्नीस सौ तिरपन में अपनी एक किताब लिखा था, उसमें बताया था अलाइड इमेजेशन, इमिजेशन, याद रखिएगा अलाइड इमेजेशन की किताब में इसने एलेक्स ओसबर्न ने विचार मंथन के बारे में बात किया था, बुद्धिशीलता के बारे में बात किया था। याद रखिएगा डेल्फी तकनीकी ओलाल्फ हेमलर, ओलार्फ हेमलर और बुद्धि, बुद्धिशीलता या विचार मंथन का एलेक्स ओसबर्न का नाम आएगा। और अगर आपसे पूछेगा यहाँ पर जी एस डब्ल्यू ओ टी के बारे में तो नाम किसका आएगा, हाइंस बिरीच का नाम आएगा। और अगर एम बी ओ के बारे में पूछता है, एक बार प्रश्न और भी आया था, ये संगठन को प्रदर्शन में सुधार करने की बात करता है, तो जॉर्ज ओडियार्न का नाम आएगा। ये चार नाम वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा।
सर
जी बोलिए।
सर सर मैनेजमेंट में जो एमबीए
सर सर ये विडरिच का नाम नहीं दिख रहा पूरा।
हाँ,
का जो मैनेजमेंट एमबीओ की अवधारणा है वो तो पीटर एफ ड्रकर ने दी थी।
Peter of Peter Drucker, देखो पी, पीटर एफ ड्रेकर का वो बेसिकली एमबीओ की कॉन्सेप्ट था वो, ठीक है।
Peter F Drucker.
हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एक ऐसा मैनेजमेंट जहाँ पर रणनीति प्रबंधन की बात कर रहे हैं, जहाँ पर मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, ये मॉडल है। ये अगर आपसे प्रश्न पूछेगा रणनीति प्रबंधन मॉडल के बारे में या संगठन प्रदर्शन के मॉडल में सुधार करने के बारे में, तो जॉर्ज ओरिऑर्न का नाम आएगा, ऑसबर्न का नाम, ठीक है, आप याद रखना, ऑर्डी और ऑर्न का नाम आएगा, ऑर्डी ऑर्न का नाम आएगा, जॉर्ज ऑर्डी। ये प्रदर्शन में सुधार करने की बात किया है, ठीक है, प्रदर्शन में सुधार करने की बात किया है। तो ये तकनीकी है, तकनीकी का मतलब होता है टेक्निक, टेक्निक है ये, और टेक्निक इसमें पीटर का नाम नहीं आएगा, इसका आप खास कर ध्यान रखेंगे। जब कॉन्सेप्ट प्रबंधन का पूछेगा तो पीटर का नाम आएगा, वो करेक्ट हो जाएगा वहां पर, है ना। यहाँ पर ये चार नाम इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गया आपको, और ये चारों के चारों वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
सर
जी क्या करें,
सर ये विडरिच का नाम पूरा नहीं दिख रहा था, बता दीजिए क्या आगे विडरिच के आगे।
अच्छा बेरीज का पूरा नाम आप हाइंज, हाइंज है, यहाँ पे हाया, ठीक है, हाइंज पूरा नाम है, हाइंज पूरा नाम। क्लियर हो गया?
Yes sir.
हाइंज पूरा नाम हो जाए।
Yes sir.
हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, बाकी PDF अभी दे दूंगा, आप देख लेना, है ना। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। क्वेश्चन इसका ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन मैंने शायद मैच नहीं किया, ऑप्शन बता दीजिए एक बार आप सभी लोग, मैंने ऑप्शन देखा भी नहीं, आप सबका शायद आया है, यहाँ पर बी आया है, तो इसका बी ही सही जवाब है क्या, बताइए। पहले का किससे मैच किया है? जॉर्ज ऑडियन का बी, तीसरे का बी, बी सही है, हाँ ठीक है भाई, बी फॉर बॉम्बे आपका यहाँ पे करेक्ट जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं, फिर आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए। अब बताइए जरा इसका कि नीचे दिए गए कुछ कोट हैं, एक तरफ आपको इसको मैच करना है, आप जरा मुझे बताइए। देखिए ये अनुभाविक शोध है, अनुभाविक को हम लोग बोलते हैं अनुभवजन्य शोध है। ये साक्ष्य का उपयोग करके शोधकर्ता प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष अवलोकन करता है और अनुभव के माध्यम से ज्ञान प्राप्त करने का तरीका होता है ये। अब ये जो आप ज्ञान प्राप्त करने के तरीके को यूज़ करते हैं वो क्षेत्र आधारित आंकड़ों पर यूज़ करते हैं, तो इसलिए आपका ये हो जाएगा। और अगर हम बात करते हैं वस्तुनिष्ठता के बारे में, तो वस्तुनिष्ठता उद्देश्य होने की गुणवत्ता को बताता है। यह एक ऐसे मतलब एक तरफा बताता है जहाँ पर किसी अन्य की प्रति पक्षपात की कमी बता रहा है, जहाँ पर पूर्वाग्रह से मुक्ति की बात किया जा रहा है, जहाँ पर कई लोगों में चयन समिति का निष्पक्षता पर सवाल उठाया जा रहा है, तो वो वस्तुनिष्ठता की बात करता है। तो पूर्वाग्रह का एक प्रकार से मुक्त ज्ञान के बारे में बात कर रहा है। तथ्य क्या होता है? तथ्य तो बहुत ही सरल है, आप जानते होंगे, कुछ ऐसा जो आप जानते हैं, जैसे वह हुआ है तो सत्य है, ये तो सच है, जो सच है, जो सत्य है वो वास्तविक है, उन चीज़ों के बारे में बात करता है, तो ये आपका बनता है अनुभाविक साक्ष्य बनता है, ठीक है, तो उन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। अगर आगे हम बात करते हैं विषय निष्ठता के बारे में, सब्जेक्टिव, जो व्यक्तिपरक भावनाओं की राय के आधार पर प्रभावित होने की गुणवत्ता की बात करता है, जिसमें व्यक्तिगत तरीके से अभिकथन की बात करता है। नोट करिएगा कि किसी के निर्णय को बाहरी प्रभावों के बजाय व्यक्तिगत राय और भावनाओं के द्वारा जब आकार दिया जाता है तो उसे हम बोलते हैं विषय निष्ठता। तो यहाँ पर आप कहेंगे इसे व्यक्तिगत अभिकथन भी बोल सकते हैं, तो ये भी आपका सही जवाब हो जाएगा। करेक्ट जवाब ऑप्शन में जरा मैच करिए आप सभी लोग कि यहाँ पे आकांक्षा का कहना है कि बी होगा, तो यहाँ पर बी ही करेक्ट जवाब हो जाएगा। Option number B for Bombay आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है, है ना। अच्छा प्रश्न है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोबारा भी देखने को आप लोगों के एग्जाम में मिल सकते हैं। एक तरफ नाम दिया हुआ है प्रतिपादक का, दूसरे तरफ नाम दिया हुआ है सामाजिक परिवर्तन के आधार का। तो आप जरा मुझे बताएं, आप सभी लोग, क्या आप कह सकते हैं Auguste Comte? Auguste Comte basically आप सबको पता होगा द द पॉजिटिव फिलोसफी के रूप में जाने जाते हैं ये, और ये इन्होंने सामाजिक प्रत्य प्रत्यक्षवाद के बारे में भी इनको जाना जाता है ऑगस्ट काम्टे को। सामाजिक सिद्धांत को मानवता के धर्म में जो चीज़ें बताई है वो ऑगस्ट काम्टे ने बताया है। ऑगस्ट काम्टे ही समाजशास्त्र के जनक भी हैं। ऑगस्ट काम्टे ने सिस्टम ऑफ पॉजिटिव के तीन तीन अवस्थाओं के या नियमों के बारे में बात किया है, जहां पर उसको श्रेणीबद्ध तरीके से डिवाइड भी करता है। जैसे मैं कहूँ यहाँ पर तो एक विज्ञानों का क्रमबद्धता, दूसरी बात किया था इसने गतिशील समाज समाज, तीसरी बात किया था इसने सकारात्मकता पद्धति चित्रण। तो ये तीन बातें बताया था, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। विज्ञानों का श्रेणीक्रम, गतिशील समाज और सकारात्मक पद्धति का चित्रण करना। तो ये ऑगस्ट काम्टे, ऑगस्ट काम्टे का फेमस है प्रत्यक्षवाद का सिद्धांत। अच्छा, क्रिया का सिद्धांत किसने दिया है? क्रिया का सिद्धांत किसने दिया है आप लोग बताइए जरा। इस्माइल दुर्खिम का नाम आता है, किसका नाम आता है क्रिया का सिद्धांत? चलो अच्छा, आप लोग बताना। तो यहाँ पर ये तीन चीज़ें हैं, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट था, ये तीन बातें जो मैंने बताया है विज्ञान को और गतिशील को और सकारात्मकता को लेकर, ठीक है, प्रत्यक्षवाद का सिद्धांत को लेकर भी। अब इसको मैच करते हैं, ये मैच करेगा किससे? तो समाज की ब्रह्म विज्ञानी और ब्रह्म विज्ञानी को विज्ञानी श्रेणी क्रमबद्धता, तत्व मीमांसा, जहाँ पर गति गतिशील समाज शास्त्र समाज को बोला जा रहा है, जहाँ पे एस्थेटिक जो है स्थैतिक स्थैतिक को भी इसको बोला जाता है, ठीक है, वही चीज़ें हैं। प्रत्यक्ष चरण भी बोला गया है। तो ये तीन चीज़ें आप यहाँ पर याद रख सकते हैं, ये अगस्त काम्टे का है। आगे अगर हम बात करते हैं हर्बर्ट हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में, हर्बर्ट स्पेंसर पंचपदी प्रणाली अभी आपको बताया मैंने पाठ्य योजना में बेसिकली प्रस्तावना, विषय, तुलना, सामान्यीकरण, प्रयोग, इसका प्रयोग मिलाता है। तो इसमें अगर हम बात करें तो समाज जिसमें या जिसने अस्तित्व के लिए संघर्ष का एक आवश्यक बना देता है, जिसे देखिए समाज जिसने अस्तित्व के लिए संघर्ष को बना देता है। देखो अभी मैंने आप लोगों को जब हर्बर्ट को पढ़ा रहा था अभी लास्ट वाले क्लास में, मैंने वहाँ पे बोला भी था कि समाज जिसने अस्तित्व के लिए संघर्ष को आवश्यक बना देता है, संघर्ष को आवश्यक बना देता है, तब मैं बताया था वहाँ पर। तो यहाँ पर आपका हर्बर्ट स्पेंसर का ही नाम आएगा। कार्ल मार्क्स आप अच्छे तरीके से जानते हैं, हीगल के विचारों से ये बहुत प्रभावित थे और इन्होंने जो है होली फैमिली, सर्वहारा वर्ग, व्यक्ति जो है भौतिकवाद, एकल कारक का सिद्धांत भी इसी के द्वारा दिया गया है, एकल कारक सिद्धांत, पूंजीवाद का समाप्त करने की बात किया है, वर्ग संघर्ष के बारे में बात किया है, दास कैपिटल के बारे में बात किया है, द पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी के बारे में बात किया है, सामाजिक परिवर्तन का निर्धारात्मकता के बारे में बात किया है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो के बारे में बात किया है, ठीक है। और उसके साथ आता है फ्रेडरिक एंजल्स भी नाम आता है कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में जो 1848 में दिया था, है ना। तो इतने सारे उसके नाम आते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखिए सामाजिक परिवर्तन निर्धारात्मकता के बारे में बताया, निर्धारात्मकता के बारे में बताया, प्लस में इसने एकल कारक सिद्धांत के बारे में भी बात किया है, तो इसलिए आपका ये सही हो जाएगा। ये भी सही मैच हो रहा है, ये भी सही मैच हो रहा है। बेबलेन, बेबलेन का नाम सुना होगा, थोर स्टीन जो है थोर स्टीन बुंडे बेबलेन इसका पूरा नाम है। ये पूंजीवाद के जाने माने एक आलोचनात्मक व्यक्ति है और इसने एक पुस्तक लिखा था the theory of the leisure class, leisure class, the theory of the leisure class इसकी किताब थी और इसने पर्यावरण सामाजिक परिवर्तन लाने के लिए इसने दूरगामी भूमिका को निभाया था, ठीक है। तो याद रखिएगा थोर स्टीन जो है बुंडे बेबलिन का नाम पर्यावरण सामाजिक परिवर्तन लाने में अपनी भूमिका जो है दूरगामी भूमिका के रूप में निभाया है, तो इसलिए आपका यहाँ पे करेक्ट जवाब हो जाएगा। जहाँ पर आपका सीधा सीधा मैच हो रहा है वही करेक्ट जवाब हो जाएगा। एक दो तीन चार, तो option number A for America आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा। वैशाली, बालकिशन, श्वेता, शक्ति, पंकज, इन सभी का जवाब ऑप्शन ए आया हुआ है, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। समझ में आ रहा है सभी को ना, बताइए जरा एक बार।
Yes sir.
चलो आगे अगर हम बात करते हैं तो एक और क्वेश्चन आ गया आपके सामने। एक तरफ अवधारणा है, दूसरी तरफ प्रतिपादक हैं। देखो यहाँ जो संगोत्रक श्रेणी है, संगोत्रक श्रेणी को ही बोला जाता है रिश्तेदारी की श्रेणी, और जो रिश्तेदारी की श्रेणी है ये बेसिकली आता है मर्डोक के द्वारा। किसके द्वारा आता है? मर्डोक के द्वारा आता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और जॉर्ज मर्डोक ने सामाजिक संरचना में भी इसने विश्व संस्कृति की एटलस बोला है। विश्व संस्कृति का एटलस किसको, किसके द्वारा लाया गया है? तो जॉर्ज मर्डोक के द्वारा लाया गया है, ठीक है। याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, विश्व संस्कृतियों का एटलस, ठीक है, विश्व संस्कृतियों का एटलस कहा जाता है जॉर्ज मर्डोक को। और भलीभांति तरीके से पता होगा आप सभी लोगों को, आप सब लोग जानते होंगे अच्छे तरीके से मैक्स वेबर के बारे में। तो मैक्स वेबर महोदय के बारे में बात करूँ तो the pro the pro state ethics and spirit of capitalism के बारे में बात, बात किया है 1905 में, और इकोनॉमी एंड सोसाइटी 1922 में बात किया था। नौकरशाही की अवधारणा भी मैक्स वेबर का ही आता, आता है। जीवन की संभावना भी मैक्स वेबर का ही आता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको ध्यान रखना होगा। अगर हम बात करते हैं संस्कृतिकरण को लेकर, तो संस्कृतिकरण में आप सबको पता होगा मैसूर नरसिंहाचार्य श्रीनिवासन का नाम आप लोगों ने नाम जानते होंगे, एम एन श्रीनिवासन। शायद कल किसी ने पश्चिमीकरण को लेकर प्रश्न पूछ लिया था, इनको इन्हीं का वो क्वेश्चन था और अच्छा था। तो अगर हम बात करें तो दक्षिण भारत की जाति प्रथा और सामाजिक जो है स्तरीकरण या संस्कृतिकरण, साथ ही साथ पश्चिमीकरण पर इन्होंने कार्य किया था। तो इसलिए अगर हम बात करें तो संस्कृतिकरण को लेकर तो इनका नाम आता है मैसूर नरसिम्हाचार्य श्री निवासन का नाम आता है और इनकी पुस्तक थी आधुनिक भारत के सामाजिक परिवर्तन, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है 1963 का, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट हो गया आपके लिए, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं तो द लिटिल के लेकर मैंने एक आप लोगों को बताया था रॉबर्ट रेडफील्ड के बारे में, अगर आप सबको पता होगा अच्छे तरीके से कि द लिटिल एंड ग्रेट ये जो है ट्रेडिशंस के बारे में बात करता है ये रॉबर्ट रेडफील्ड, आपका ये करेक्ट जवाब हो जाएगा यहाँ पर, इसका स्टेटमेंट ये सही हो जाएगा। आपने नाम सुना होगा बार्टालेट के बारे में। बार्टालेट का एक एचआईवी संक्रमण 2019 का एक चिकित्सा प्रबंधन था जो सत्रहवां संस्करण 2019 में लाया गया था, वो नाम था बार्टलेट का नाम, बार्टलेट का नाम था एचआईवी संक्रमण, ठीक है, 2019 का चिकित्सा प्रबंधन था, सत्रहवां संस्करण 2019 में था, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा आप उसे ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए बताइए जरा। तो यहाँ पर इसका सही जवाब भाई पंकज बता रहे हैं बी होगा, बालकिशन भी बता रहे हैं बी होगा, बी फॉर बॉम्बे ही करेक्ट जवाब हो जाएगा, ठीक है गरिमा।
बी।
आगे अगर हम बात करते हैं यहाँ पर और नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, और ये प्रश्न बहुत ही सरल है और इजी है, आप लोग खुद करिए, मैं नहीं करूँगा इस प्रश्न को, आप लोग बताएंगे, मैं कमेंट देख रहा हूँ, बहुत बोल लिया मैंने, काफ़ी 45 मिनट बोल दिया, आप लोग बताइए, मैं इसको जानना चाहूँगा आप सबके कमेंट।
इसका फोर्थ भी ऑप्शन दिखाइए ना।
ओके, ऑप्शन फोर तो नहीं दिखाया, ओके ओके ओके, ऑप्शन फोर भी दिखाई दे गया, चलो अब बताओ, बताइए पंकज जी, बालकृष्ण जी, शक्ति जी, गरिमा जी, वैशाली जी, श्वेता जी, संगीता जी, प्रियंका जी, प्रियंका ए आ गया गौतम का, ठीक है भाई। चलो सोच समझ के जवाब देना, ये दो नंबर का प्रश्न है आप सबके लिए, एग्जाम में बैठे हैं इस समय। गरिमा ए दे रही हैं, गलत भी हो सकता है जवाब ए, देख के भी मत देना आप सभी लोग, क्योंकि प्रश्न में बहुत ही बारीकी से ये दिया गया है, इसलिए मैं आप लोगों को दिया हूँ कि देखो कहीं गलती तो नहीं करते हैं। चलो फटाफट बताइए जरा आप सभी लोग। श्वेता का डी आ गया है, ठीक है, ठीक है आकांक्षा जी, ठीक है आकांक्षा जी का भी डी आ गया है भाई, बालकिशन जी का भी डी, बालकिशन सॉरी बालकिशन जी का ए आया हुआ है, ठीक है। शक्ति सर का डी आ गया है, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है। मतलब देखिए इतने अभी जवाब नहीं आ रहा है। पंकज जी का ए आ गया है भाई, ठीक है, फटाफट करिए, कैसे कर रहे हैं आप लोग कमेंट।
बस इतने बच्चे हैं क्या? अच्छा Nitin ji A, very good Nitin ji, Nitin ji का भी जवाब आ गया भाई बहुत दिन बाद, चलो ठीक है नितिन जी। और भी, और भी कोई नहीं, बस चलो अच्छा। देखो आपने गलती किया ना, ये प्रश्न आएगा 2021 में नीलेश जी, ठीक है, श्री राम सर, ये प्रश्न आएगा। बहुत बच्चों का गलत आया इस प्रश्न में, कम से कम 4 या 5 बच्चों का मैंने देखा है गलत। तो भाई ऐसे में मैं आपको बता दूं यहाँ पे डी नहीं होगा, ठीक है भाई। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर ए वाले जो बच्चे चूज़ किए हैं उनका सही है, उनको मिलते हैं 2 नंबर, जिनके बच-, जिन बच्चों का ए करेक्ट जवाब होगा, ए वालों का ए 2 नंबर। जैसे देखिए अगर हम बात करते हैं, आप सबको पता होगा, अच्छे तरीके से जानते हैं कि 2 दिसंबर को क्या मनाया जाता है। 2 दिसंबर को आप सबको पता है भाई कि अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। और 3 दिसंबर तो आप सभी लोग भलीभांति तरीके से जानते हैं, विश्व निःशक्तता दिवस मनाया जाता है 3 दिसंबर। ऐसे भी मैच कर लेते हैं कि बी का थर्ड कहाँ पर मैच कर रहा है, बी का थर्ड तो केवल एक ही में मैच कर रहा है, बाकी तो किसी में आ भी तो नहीं रहा है। अगर कोई भी नहीं आ रहा था तो इससे मैच कर लेते हैं आप। 5 दिसंबर की अगर हम बात करते हैं तो ये बेसिकली जो है विश्व आर्थिक और सामाजिक विकास के दिवस मनाया जाता है। 9 दिसंबर की बात करता हूँ तो यह राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। चलो मैंने एक प्रश्न पूछ लिया यहाँ पर, और मेरा प्रश्न ये है कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है, किसी को पता है बता दीजिए। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। कोई नहीं बोल रहा भाई, हैं?
सर चौबीस जनवरी।
नहीं नहीं, 11 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है, 11 अक्टूबर को मनाया जाता है अंत-, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस जो मनाया जाता है वो 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 9 अगस्त को मनाया जाता है, सरोजिनी नायडू के ज-, हाँ, सरोजिनी नायडू का जो जन्म हुआ था।
अगस्त।
और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ,
आठ मार्च।
आठ मार्च।
8 मार्च को। तो ये कुछ डेट थी,
मार्च।
आठ मार्च।
हाँ जो, हाँ 8 मार्च को। ये सारी की सारी डेट जो है आप लोगों को ध्यान रखना होगा, ठीक है भाई। वेरी गुड, बहुत बच्चों का जवाब आया है ऑप्शन नंबर ए, और ए वाले बच्चे यहाँ पर करेक्ट जवाब दिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं अब। वो चलिए ये प्रश्न आ गए हैं भाई, अब हम इसको करेंगे सॉल्व, है ना। चलिए इसको सॉल्व करते हैं आज। और यहाँ पर पहले हम लोग प्रश्न पढ़ेंगे, हम, हम लोग क्या करेंगे, प्रश्न पढ़ेंगे। प्रश्न में अब हमारे सामने ये है, कह रहा है कि बच्चों का यौन दुरुपयोग अधिकांशः निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है। देखो जो बच्चों का यौन दुरुपयोग होता है अधिकांश किसके द्वारा होता है, रिश्तेदार, जाने पहचाने व्यक्ति जो होते हैं उनके द्वारा, ठीक है, या केयर टेकर के द्वारा होता है, या अजनबियों के द्वारा होता है, या सुरक्षाकर्मी। अपने कॉमन सेंस का प्रयोग करिए, पहले करिए, फिर मैं आपको बताऊंगा गद्यांश। कॉमन सेंस का आए, थर्ड आएगा,
सर ये आएगा।
सर ए।
थर्ड अजनबी, अच्छा ए आएगा रिश्तेदार, ओके चलो फिर मैं
A A.
ए आएगा सर ए।
अब गद्यांश पढ़ता हूँ। सबका कॉमन सेंस का प्रयोग कर लिए, सब लोगों ने ए को जवाब दिया है कि अगर बच्चों का यौन शोषण जो है यौन दुरुपयोग होता है तो किसके द्वारा होता है, तो वो बताने की कोशिश करेगा। अब ये आपका क्या प्रश्न, देखो प्रश्न गद्यांश करा कि बच्चों का यौन दुरुपयोग में दु, दुष्कर्म तथा यौन उत्पीड़न शामिल है और ऐसी समस्या भारत में बढ़ती चिंता से विषय के रूप में आ रही है। ये चीज़ तो कंफर्म हो गया। और लड़के लड़कियों का अपने घर के भीतर बाहर के रिश्तेदारों अथवा जान पहचान के लोगों के द्वारा दुरुपयोग का शिकार हो रहे हैं। सही जवाब ऑप्शन नंबर जो उन्होंने बताया है ए, वो सही जवाब दे रहे हैं यहाँ पर। ठीक है भाई, तो क्लियर हो गया होगा आप तो ये प्रश्न है ना, यही सही जवाब था option number A for America आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए आगे बात करते हैं। प्रश्न नंबर हम नेक्स्ट लेते हैं। अब पहले कॉमन सेंस का प्रयोग करिएगा, पढ़ेंगे जरूर हम सभी लोग। किशोर न्याय गृह स्थापित निम्नलिखित में से नहीं है। अब तो ये फैक्ट के रूप में अगर आप जानते होंगे तो भी कर लेंगे, और अगर नहीं पता होगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा ही अभी इस गद्यांश के रूप में। जरा बताइए जरा आप सभी लोग कि किशोर न्याय गृह जो है सम्मिलित नहीं किया गया है, कौन सा गृह शामिल नहीं किया गया है उसमें? बहुत अच्छा प्रश्न है, यही प्रश्न फैक्ट के रूप में भी आ सकता है।
सर फोर वाला चौथा।
प्रति से जो प्रति पेषण गृह के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है भाई, अच्छा देखते हैं अभी, ठीक है। आकांक्षा डी डी आ रहा है, शक्ति सर ए आ रहा है, ठीक है शक्ति सर, ठीक है, देखते हैं, चलो आ जाओ ऊपर देखते हैं सभी लोग, ठीक है। प्रश्न अच्छा है और प्रश्न में अब हम बात करेंगे आगे। यहाँ पर बात क्या हो रही थी कि आ, पालन पालन कार्यों के विरोध के बिना भारत का यौन जो है, भारत में बाल यौन दुरुपयोग का प्रभाव विश्व के किसी, जरा आप यहाँ पे ढूंढिए उसको कहाँ पर मिल रहा है गृह वगैरह बाल, जहाँ पर बच्चों का दुरुपयोग को रोकने की बात करें।
सर सेकंड लास्ट सेकंड last paragraph
Third paragraph
थर्ड पैराग्राफ में सर।
second last नीचे से।
third paragraph.
पैराग्राफ।
सेकंड से लास्ट, लास्ट से सेकंड,
नीचे यस सर।
लास्ट से सेकंड वाला यहाँ पे मिल गया। ओके ओके ओके। किशोर गृह में विशेष गृह, संप्रेषण गृह और आश्रम गृह आदि जो है दुष्कर्म के अनेक घटनाओं से घटित होती है। देखो अब ये प्रश्न में मिल गया आपको, विशेष गृह मिल गया, संप्रेषण संप्रेक्षण भी मिल गया आपका, आश्रम गृह भी मिल गया है, ठीक है। ये तीन चार मिल गए यार यहाँ पे। न्याय गृह, अच्छा तो न्याय गृह है, विशेष गृह है, संप्रेषण गृह है और आश्रम गृह है। अब चलो देखते हैं, तीन को निकाल देना, तीन के बारे में जिक्र किया गया है। संप्रेषण गृह था, संप्रेक्षण गृह था और फिर आश्रय था, विशेष था, प्रतिक्षेपण नहीं था ना, ये नहीं था ना, ऑप्शन नंबर डी यही नहीं था ना, बोलिए।
चार चार ही होगा।
हाँ चार ही सही होगा।
Yes sir.
हाँ चलिए ऐस हाँ ऐसे ही आपको प्रश्न एग्जाम में करना।
B होगा सर।
फिर आपको क्या करना है यहाँ पे, बाल यौन दुरुपयोग यहाँ पर पढ़ लेना, फिर ऑप्शन को भी पढ़ना, पहले कॉमन सेंस का प्रयोग करना। खामोशी अथवा शर्म का कार्य नहीं होना, ये होता है कि बच्चे के मानसिक अथवा शारीरिक अतिक्रमण का नहीं होता है, कि यौन उत्पीड़न नहीं होता है, कि मनोवैज्ञानिक मंशा का कार्य है। क्या हो सकता है इसका सही जवाब? बाल यौन दुरुपयोग का, तो इस बी, यहाँ पर आप कह रहे हैं बी होगा।
बी।
अच्छा चलो ठीक है, अब हम प्रश्न को देखेंगे कि बाल यौन दुरुपयोग क्या होता है। अब इसमें क्या करना है कि बाल यौन दुरुपयोग को आपको सर्च मारना है, यहाँ पर फटाफट सर्च मारना है गद्यांश में।
आ गया। अब देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, कहाँ यहाँ पर मिला, ये देखिए सेकंड वाले में ना, बाल यौन दुरुपयोग, सामान्यतः अधिकार प्राप्त पद और बच्चे के विश्वास पात्र व्यक्ति का यौन कार्य की मंशा से आ, किसी बच्चे के मानसिक और शारीरिक अतिक्रमण से। देखो वही चीज़ें यहाँ पर एकदम एग्जैक्ट लिख दिया है, मीनिंग वही है, सही बता रहे हैं सभी लोग। यहाँ पर क्यों शक्ति जी आपका गलत क्यों हो रहा है प्रश्न, मैं काफ़ी देख रहा हूँ आपके दो तीन प्रश्न गलत हुए हैं, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। तो ये आपका सही हो जाएगा, यहाँ पर देखो यही वाला सही होगा, बी फॉर बॉम्बे वाला ही सही होगा, क्योंकि बच्चे का मानसिक और शारीरिक अतिक्रमण लिखा हुआ है, जो कि मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ, ये लिखा हुआ है ऑलरेडी उसमें, ठीक है। ऐसे प्रश्न करना होता है। एक प्रश्न और देखते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ अनेक मामलों में जो है बाल यौन संक्रमण आक्रमण, सॉरी बाल यौन आक्रमण जो है लंबे समय तक जारी रहता है, क्योंकि अब देखिए पहले कॉमन सेंस का प्रयोग करेंगे, इसके शिकार बच्चे विरोध करने के लिए तैयार नहीं होते और बर्दाश्त कर लेते हैं। यौन संक्रमण अधिकांश बच्चे को सहमति होती है या होता है, या माता पिता संवेदनशील नहीं होते हैं, या माता पिता सुरक्षा के वातावरण का निर्माण नहीं करते हैं, है ना। तो इसका करेक्ट जवाब क्या होना चाहिए, तो यहाँ पर आप देखिए कॉमन सेंस का प्रयोग लगाएंगे पहले तो आप हम्म, प्रियंका का एक ट्रिक है, वो ऐसे लगाती हैं निशान, ऐसे लाइन खींच के, है ना, तो ऐसे भी आप लगा सकते थे, तो ये भी आपका सही हो गया कि ये बड़ा है, एक ट्रिक है, ठीक है।
सर यही आना चाहिए।
ये तो ट्रिक ऐसे भी प्रयोग कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं कि अनेक मामलों पर जो है बाल यौन जो है आक्रमण लंबे समय तक जारी रहता है, तो क्योंकि क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है शिकार बच्चे विरोध, अब ये यही ढूंढना है आपको। आपने कॉमन सेंस में जैसे अपना लगाया कि भाई ये सही होगा, इसलिए आपको यही ढूंढना है, इस वाले को और पकड़ना इसी को है, ताकि जल्दी हो सके, प्रश्नों में जल्दी हो सके, वरना चार ऑप्शन है, चारों को तो आपको ध्यान में रखना ही रखना है, ठीक है। लेकिन कॉमन सेंस को जो आपने लगाया उसको आप ढूंढना है आप सबको। तो आगे हम बात करते हैं, चलिए बताइए जरा, यहाँ पर कहाँ पर लिखा हुआ है कि जहाँ आक्रमण के बारे में बात कर रहा है, आपको बताना है। तो एक दो तीन फोर
फोर्थ पैराग्राफ।
फोर्थ पर।
पैराग्राफ में, अच्छा यहाँ पे यौन आक्रमण और दुरुपयोग का अधिकार खतरा बढ़ता है, ये चीज़ है जिसमें अनेक मामले जो है कुकर्मी और कर्मचारी होते हैं, जिसमें केयर टेकर, ये कहाँ है, ये थोड़ी ना होगा।
लास्ट।
फोर्थ कह रहे हैं, अच्छा ये वाला जो है छिपाव आड़ के बाल दुरुपयोग होता है, जिसमें माता पिता अभिभावक अधिक समस्या से संवेदनशील बने होते हैं, समस्या का गहन पहचान करते हैं। बच्चे के माता पिता के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है कि बच्चे की सुरक्षा और वातावरण को तैयार करना, दुरुपयोग में अपनी सुरक्षा हेतु बच्चों को मार्गदर्शन देना। ये था ऑप्शन में, ये था,
हाँ हाँ।
अच्छा ठीक है, देखते हैं फिर।
कभी कभी ऐसे भी होता है, इतना बड़ा बड़ा आ जाता है ऑप्शन भी ना, आप ढूंढते ढूंढते चले जाएँगे तो ऑप्शन भी भूल जाते हैं।
थर्ड पैराग्राफ का लास्ट में है। थर्ड पैराग्राफ के लास्ट में ही लिखा हुआ है।
हम्म। शिकार जो देखिए, शिकार बच्चे विरोध करने के तैयार नहीं होता है और बर्दाश्त कर लेते हैं, बर्दाश्त कर लेते हैं। थर्ड पैराग्राफ के लास्ट में लिखा हुआ है, प्रियंका का कहना है भाई। ठीक है प्रियंका, देखते हैं आपका नहीं मैच कर रहा था भाई, किसी ने मुझसे बोला था अभी।
हाँ।
हाँ, यहाँ पर देखिए कि पीड़ित पीड़िता निरीक्षण के अभाव के विरोध करने के लिए तैयार नहीं होती हैं या होते हैं और चुपचाप बर्दाश्त कर ले। हाँ ठीक है, शाबाश। यहाँ पर आप देख रहे हैं, अगर आप यहाँ से पढ़े, अधिकांश मामलों में यौन आक्रमण लंबे समय के तक जारी, ये प्रश्न था, ये प्रश्न था, प्रश्न का उत्तर उसके बगल में मिलता है, क्योंकि रिपीट कर दिया यहाँ पे, यही देखो जवाब हो गया आपका, है ना। तो ये चीज़ें आपको ऐसे ढूंढना होता है, ये आप आसानी से कर सकते हैं एग्जाम में भी, ठीक है। तो ज़्यादा समय मैं यहाँ पर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे बताना पड़ रहा है, एक बार वहाँ पे एक बार यहाँ पे जा रहा हूँ, आप भी एग्जाम में ईजीली कर पाएंगे। बाल यौन दुरुपयोग के अनेक घटनाएं, अनेक घटनाओं के जारी नहीं मिलने का क्या कारण बन सकता है कि इसे इस बारे में किसी को नहीं बताते हैं, बच्चे का विश्वास कि बच्चे विरोध करने के लिए तैयार नहीं होते हैं, कि बच्चा जो है छिपाव और आड़ में रहता है। देखो लास्ट वाला शायद था, ये पैराग्राफ में लिखा हुआ था, बताइए जरा इसका करेक्ट जवाब क्या होगा। छिपाव और आड़ के में रहते, लेकिन प्रश्न ध्यान रखिएगा, प्रश्न कह रहा है कि जानकारी नहीं मिलने का कारण बताना है, जानकारी नहीं मिलने का कारण बताना है, यहाँ पे नहीं ध्यान रखना है आप लोगों को, है ना। तो चलिए पढ़ते हैं एक बार।
सर सी।
हम्म, सी आ रहा है इनका, ठीक है, देख लेते हैं अभी। अ, अगर हम बात करते हैं इस प्रश्न का तो मिल गया। चलो यहाँ पर देखिए कि छिपाव और आड़ में जो है बालक यौन दुरुपयोग का होता है, भाई बात तो ठीक है, ये तो मिल जाएगा, फिर तो कट जाएगा क्योंकि नहीं पूछा है ना उसमें, तो यौन दुरुपयोग में जो जानकारी नहीं है उसके बारे में पूछा है। फिर ब-, जो है बच्चे माता पिता का अभिभावक के लिए एक आवश्यक हो सकते हैं, समस्या के प्रति संवेदनशील, संवेदनशील बने रहना, तो ये भी तो था उसमें, तो ये भी हो जाएगा। बच्चे के माता पिता के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और बड़े के लिए सुरक्षा का वातावरण तैयार करना, ये भी हो जाएगा, है ना। अब आपको ढूंढना है, ये तीन इसमें दे रखा है, एक तो आपको दे रखा है छिपाव वाला, दूसरा आपका अभिभावक के साथ संवेदनशील दिया हुआ है, तीसरा अगर हम बात करें तो माता पिता के काफ़ी महत्वपूर्ण बताता है, जहाँ पे सुरक्षा वातावरण तैयार करने की बात करता है, ठीक है। ये तीन चीज़ें तो मिल जाएंगी वहाँ पर आसानी से, जो नहीं मिलेगा वही होगा आपका, जो नहीं मिलेगा वही आपका होगा। चलिए आगे बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एक बार ऊपर जाना पड़ता है, एक बार नीचे जाना पड़ता है ना, थोड़ा सा समय लगता है। देखिए यहाँ पर देखिए, एक तो बच्चे में विश्वास करने वाली भी बात हो रही थी, बच्चे के विरोध करने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे, ये भी था, बच्चे पाव और आड़ का भी था। लेकिन अपने घटनाओं के जो कर अगर हम बात करें तो इसके बारे में किसी को घटना नहीं बताते हैं, बच्चे नहीं बताते हैं, ये स्टेटमेंट जो है बेसिकली अनेक घटनाओं की जानकारी नहीं मिलने का कारण बताया गया कि, अ, इस, इसके बारे में किसी को नहीं बताते हैं। तो अगर आपको ये प्रश्न भी नहीं आ रहा था तो कॉमन सेंस का भी प्रयोग करिए जरा कि बाल यौन दुरुपयोग की अनेक घटनाओं की जानकारी नहीं मिलने का कारण यही हो सकता है कि बच्चे इस बारे में किसी को नहीं बताते थे, तभी तो नहीं मिल रहा था, ये तो कारण सबसे अच्छा है, यही तो सबसे अच्छा कारण है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला करेक्ट हो जाएगा। क्यों गरिमा सी कैसे होगा भाई? आई थिंक ए होगा। ठीक है बालकिशन जी, आकांक्षा ए कह रही है, हाँ ए होगा, है ना। बाकी ये आपका, हाँ ये आपका हो गया कंप्लीट पेपर आपका।
सर सेकंड पैराग्राफ में दिया है।